नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप ही की अपने YouTube channel Fantasy Tricks पे, जो आपको एकदम बेहतरीन प्रेडिक्शन देता है और साथ ही साथ आपको स्मॉल लीग्स और ग्रैंड लीग की एकदम फ्री टीमें देता है, जो कि एक विनिंग टीम होती है हंड्रेड परसेंट। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम यहाँ पर बात करने वाले हैं सनराइजर्स हैदराबाद वर्सेस RR के बीच में जो मैच खेला जाएगा। आईपीएल का ये पाँचवा मैच है और मैं आपको बता दूँ इस मैच में यहाँ पर ग्राउंड चेंज है। यहाँ पर अब मुंबई में नहीं खेला जाएगा ये मैच, ये खेला जाएगा Pune में मैच। तो इस ग्राउंड से क्या pitch report है, क्या प्लेयर्स के स्टैट्स रहेंगे, कौन सा प्लेयर्स अच्छा खेलेगा, कौन सा प्लेयर्स नहीं खेलेगा, कौन फ्लॉप हो सकता है आज बड़ा प्लेयर, वो सारी चीज़ें इस वीडियो में बताने वाला हूँ। साथ ही साथ दोस्तों सिर्फ आपको प्लेयर्स के स्टैट्स ही नहीं बताऊंगा, बल्कि आपको ट्रिक्स भी बताऊंगा जो आपकी टीम को यहाँ पर यूनिक टीम बना बना के देगी। और यूनिक टीम जब बनती है दोस्तों तो हमेशा क्लीन स्वीप होता है। तो ध्यान से इस वीडियो को देखना, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है ये वीडियो आपके लिए। अब चलिए बिना टाइम गंवाए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। अब देखिए ये आईपीएल का पांचवा मैच खेला जाएगा सनराइजर्स हैदराबाद वर्सेस राजस्थान रॉयल्स के बीच में। अब लेटेस्ट न्यूज़ दोनों टीम की, तो केन विलियमसन सनराइजर्स हैदराबाद को लीड करेंगे और जो इनके टीम से न्यूज़ आ रही है तो सीन एबॉट पहले तीन मैचेस नहीं खेले खेलने वाले, क्योंकि ये पाकिस्तान यहाँ पर टूर की टूर के लिए है, ऑस्ट्रेलिया तीन ओडीआई और यहाँ पर तीन I think एक और टी ट्वेंटी है इसलिए, ठीक है। अब संजू सैमसन राजस्थान रॉयल्स की यहाँ पर लीड करेंगे। अब pitch report की बात करेंगे, Pune का pitch report कैसा रहेगा मैं आपको बता दूं। Pune का जो ग्राउंड है वो ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर क्या होते हैं, रन्स बनते हैं दोस्तों यहाँ पर Pune के ग्राउंड पर, मतलब 170 प्लस यहाँ पर स्कोर बन सकता है। और मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर भी ड्यू फैक्टर होगा, मतलब कि क्या जो भी सेकंड बैटिंग करेगा उसके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, ठीक है। टॉस जीता डायरेक्ट यहाँ पर प्लेयर्स क्या करेंगे, यहाँ पर कैप्टन क्या करेंगे कि सेकंड बैटिंग करने को ही देखेंगे और उनके ही जीतने के ज़्यादा चांसेस है मेरे भाइयों। जो भी टॉस जीतेगा और सेकंड बैटिंग करेगा उसके ही जीतने के चांसेस है। अभी देखिए आप बहुत ज़्यादा क्या हो रहा है कि सारे के सारे आईपीएल के मैचेस जो भी सेकंड बैटिंग कर रहा है वही जीत रहा है दोस्तों, ठीक है। डोमेस्टिक टी ट्वेंटी की यहाँ पर इस वेन्यू पे चौरासी मैचेस खेले गए, चालीस बैटिंग फर्स्ट करके बैटिंग सेकंड करके यहाँ पर चौवालीस जीते हैं, ठीक है। अब सनराइजर्स हैदराबाद की स्क्वाड एनालिसिस बताऊंगा, यहाँ से आपको ना एकदम बेहतरीन आपको मैं अच्छी तरह से बताऊंगा कि क्या आज के मैच में रहेगा, स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग में कौन से प्लेयर्स रहेंगे, ड्रॉप करना है और सबसे सेफ कैप्टन कौन है और रिस्की, ठीक है। ध्यान से इस वीडियो को देखना। अब देखिए पहले केन विलियमसन और अभिषेक शर्मा सनराइजर्स हैदराबाद के ओपनिंग करने कर यहाँ पर दिख सकते हैं। अभिषेक शर्मा जो एकदम यहाँ पर युवा प्लेयर है ये, और इनके साथ ही यहाँ पर सनराइजर्स हैदराबाद मुझे लग रहा है कि ओपन करने को यहाँ पर जा सकते हैं केन विलियम्स के साथ। और Kane Williamson right hand batsman, उनके पहले मैं रिकॉर्ड बताऊंगा, फिर आपको बताऊंगा कि कौन से प्लेयर्स इन दोनों को ग्रैंड लीग में क्या करना है और ड्रॉप करना है या फिर कैप्टन वाइस कैप्टन करना है, ठीक है। टी ट्वेंटी के रिकॉर्ड्स की बात करेंगे तो चौहत्तर मैचेस है, दो हज़ार के लगभग इक्कीस रन है इनके टी ट्वेंटी में बत्तीस का एवरेज है केन विलियमसन का। अब आईपीएल में देख सकते हैं आप तिरसठ मैच है, एक हज़ार आठ सौ पचासी रन और यहाँ पर चालीस का एवरेज है। रिसेंट परफॉर्मेंस टी ट्वेंटी और आईपीएल में शून्य, अट्ठाईस, चालीस, पाँच और पचासी रन। मतलब केन विलियमसन एक बेहतरीन प्लेयर है दोस्तों, टी ट्वेंटी में भी और यहाँ पर आईपीएल में भी बहुत अच्छा रिकॉर्ड है इनका, एवरेज भी बहुत अच्छा है और जब ये कैप्टनसी करते हैं तो इनका और यहाँ पर कद बड़ा होता है, ठीक है। तो ये प्लेयर ना आग बंद करके आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन है स्मॉल लीग्स और ग्रैंड लीग में। लेकिन ये मैं आपको बताता हूँ कि स्मॉल लीग में तो ये कैप्टन वाइस कैप्टन रहेंगे ही रहेंगे, लेकिन ग्रैंड लीग में इनको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। अगर ये सेकंड बैटिंग करती है सनराइजर्स हैदराबाद की टीम तो इनको ना वन वन वे मतलब कि एक ही कैप्टन, आप अगर आप दस ग्रैंड लीग के क्या यहाँ पर टीम्स बना रहे तो आपको क्या करना है, इनको ही दस के दस टीम में कैप्टन करना है, ठीक है, ये ध्यान में रखना है। वाइस कैप्टन आप कोई भी रख सकते हो, आप मैं बताऊंगा नीचे कौन किसको रखना है, लेकिन वन वे कैप्टन जो बता रहा हूँ मैं वो वही रहेंगे मेरे केन विलियमसन। अगर ये सेकंड बैटिंग करती है सनराइजर्स हैदराबाद की टीम, ये ध्यान में ज़रूर रखना है। अगर अगर ये पहले बैटिंग करती है तो वन वे कैप्टन नहीं करना है दोस्तों। आपको मैं बता रहा हूँ कि अगर ये पहले बैटिंग करता है तो इनको वन वे कैप्टन नहीं करना है, लेकिन अगर सेकंड बैटिंग करते हैं तो आपको क्या करना है, ग्रैंड लीग में एक ही कैप्टन रखना है, वो है केन विलियमसन। अब अभिषेक शर्मा, मैं आपको बताता हूँ ये प्लेयर्स कैसा प्लेयर है। जैसे पृथ्वी शॉ और ईशान किशन, वैसे ही ये प्लेयर है जो कि अटैकिंग खेलेगा ये प्लेयर, तो आपके लिए बाउंड्रीज और सिक्सेस के जो पॉइंट्स है वो ज़्यादा से ज़्यादा दे सकता है। तो grand league sorry small league में ये आपके लिए सबसे बेस्ट पिक रहेगा कैप्टन के लिए डायरेक्ट, ठीक है। इसको ना डायरेक्ट कैप्टन करना और विलियमसन को डायरेक्ट वाइस कैप्टन भी कर सकते हो दोस्तों, क्योंकि अभिषेक शर्मा अगर खेले गया तो आपको वन साइडेड यहाँ पर स्मॉल लीग की टीम से जिता के देगा। लेकिन अब ये प्लेयर कैसा रहेगा, क्योंकि ये कंसिस्टेंट प्लेयर नहीं है, इसलिए कैसा प्लेयर है, रिस्की प्लेयर है। तो आपको इसको कहाँ कैप्टन करना है, आपको फोर मेंबर में, ये ध्यान में रखना है। थ्री मेंबर और टू मेंबर में आपके लिए ये थोड़ा सा रिस्की हो सकता है, लेकिन फोर मेंबर ये आपके लिए मस्ट पिक रहेगा कैप्टन के लिए, ठीक है, ये ध्यान में रखना है। अब इनके रिकॉर्ड तैंतालीस मैचेस सात सौ इक्यानवे रन है, चौबीस का एवरेज है और ये बॉलिंग भी कर सकता है। राइट लेफ्ट हैंड बैट्समैन है और लेफ्ट आर्म यहाँ पर बॉलिंग भी डालता है, ठीक है। सत्रह का स्ट्राइक रेट है। आईपीएल में बाईस मैचेस में दो सौ इकतालीस रन, सत्रह का एवरेज है, सात विकेट भी है। तो रिसेंट परफॉर्मेंस तीस रन एक विकेट, उन्नीस रन शून्य विकेट। तो ये प्लेयर आपके लिए ऑलराउंड परफॉर्मेंस भी दे सकता है और ऊपर से ओपनिंग भी करेगा, तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा पिक है दोस्तों, ठीक है। स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन भी है फोर मेंबर के लिए, लेकिन ये रिस्की प्लेयर रहेगा कैप्टन वाइस कैप्टन, टीम में ज़रूर रख लेना अगर ये पहले बैटिंग करते हैं तो, ओपनिंग करते हैं तो, ठीक है।
राहुल त्रिपाठी की बात करूँ तो राइट आर्म यहाँ पर बैट्समैन है, राइट मीडियम फास्ट बॉलर है, ठीक है। अब टी ट्वेंटी में 104 मैचेस में दो सौ, दो हज़ार दो सौ पंद्रह रन, पच्चीस का एवरेज है, बारह विकेट ले भी चुका है ये प्लेयर। आईपीएल की बात करूँगा तो बासठ मैचेस में तेरह सौ पचासी, छब्बीस का यहाँ पर इनका एवरेज है, रिसेंट परफॉर्मेंस दो रन और छियासठ रन। ये आईपीएल में बहुत ज़्यादा, किसी भी टीम के तरफ जाओ, कोई भी टीम के तरफ जाओ, ये प्लेयर ना एकदम अच्छा खेलता है दोस्तों। तो ये प्लेयर आपके लिए अच्छा पिक है। अगर अभिषेक शर्मा को आप ड्रॉप कर रहे हैं दोस्तों तो राहुल त्रिपाठी आपके टीम में होना ही चाहिए दोस्तों, ये ध्यान में रखना है। लेकिन अगर इनको आप कैप्टन वाइस कैप्टन करते हैं तो इनको ड्रॉप कर लेना, क्योंकि ये अगर देखिए अगर इनको आप कैप्टन वाइस कैप्टन करते हो तो केन विलियमसन और यहाँ पर अभिषेक शर्मा बहुत देर तक खेलेंगे और यहाँ पर मतलब कि मिडल ऑर्डर आठ या दस ओवर तक खेल सकते हैं। तो आठ या दस ओवर तक क्या होता है, फिर स्पिनर्स आते हैं, तो स्पिनर्स को ना थोड़ा फंसते हैं यहाँ पर त्रिपाठी, ठीक है। अगर ये पहले ही बहुत अच्छा खेले, मतलब कि दूसरे और तीसरे ओवर में अगर ये खेलने आए, वहाँ पर फास्टेस्ट बॉलर्स होते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर अच्छी सी बैटिंग करते हैं। लेकिन अब फिर आठ या दस ओवर तक ये टिक गए तो स्पिनर्स को भी बहुत लंबे छक्के डालते हैं ये। लेकिन जब ये बैटिंग करने आएंगे फ्रेश, तो अगर वहाँ पर स्पिनर्स होंगे तो इनके विकेट जाने के ज़्यादा चांसेस है, ये ध्यान में रखना है आपको। ग्रैंड लीग में आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन बिल्कुल भी मत करना, सिर्फ आपके लिए स्मॉल लीग में और ग्रैंड लीग में रखना है आपको, कैप्टन वाइस कैप्टन प्लेयर नहीं है। एडम मार्करम आपके लिए अच्छा यहाँ पर कैप्टन वाइस कैप्टन आज के मैच के लिए है। अब वो क्यों बताता हूँ, क्योंकि देवदत्त पडिक्कल और यशस्वी जायसवाल राजस्थान रॉयल्स के दोनों भी लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, ठीक है। तो मुझे लग रहा है कि पावर प्ले में इनको दो या तीन ओवर्स दिए जा सकते हैं। अगर आप ग्रैंड लीग में इनको कैप्टन करते हो दोस्तों तो यशस्वी जायसवाल, देवदत्त पडिक्कल इनको आपको ड्रॉप करना है। अगर ये यहाँ पर यशस्वी जायसवाल और देवदत्त पडिक्कल इनमें से कोई कैप्टन होगा तो एडम मार्करम को आपको कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं करना है, वो ध्यान में रखना। ये बहुत अच्छी ट्रिक है दोस्तों, ठीक है। टी ट्वेंटी में इनका रिकॉर्ड बीस मैचेस में पाँच सौ अट्ठासी, उनतालीस का एवरेज है, लगभग पाँच भी विकेट ले चुका है ये प्लेयर। आईपीएल में छः मैचेस खेला गया, उनतीस के एवरेज के साथ एक सौ छियालीस रन, तो ये प्लेयर बहुत अच्छा है, राइट आर्म बैट्समैन है और राइट आर्म ऑफ स्पिनर है, तो वहाँ पर आपके लिए अच्छा यहाँ पर दे सकता है। मुझे भी ज़्यादा चांसेस लग रहा है ये ना पावर प्ले में एक दो ओवर डाल के दे सकता है आपको, ये ध्यान में रख लें, ठीक है। तो आपके लिए स्मॉल लीग में, ठीक है, स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन भी प्लेयर है, क्योंकि अगर ये पहले बॉलिंग डालते हैं तो दोस्तों हंड्रेड एंड वन परसेंट एक विकेट लेंगे ही लेंगे। और ये बैट्समैन भी बहुत अच्छा है, वन लगभग सेकंड डाउन आएगा तो आपके लिए बहुत अच्छा पिक है दोस्तों, ठीक है, ध्यान में रखना है। अब नेक्स्ट प्लेयर है Abdul Samad, right hand batsman है। अब देखिए ये क्या कर रहा है प्लेयर, ये आपको यहाँ पर लेग स्पिन भी डालता है, ठीक है, ये ध्यान में रखना है आपको। लेकिन अब्दुल समाद जो प्लेयर है वो कैसा प्लेयर है, जैसे कि कल दिनेश कार्तिक आरसीबी वर्सेस जो पंजाब किंग्स के मैच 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 में जो दिनेश कार्तिक ने खेला था ना पारी, चौदह बॉल में तैंतीस रन, वही पारी ये खेल सकता है प्लेयर।
ये प्लेयर फर्स्ट बैटिंग आएगा तब भी खेलेगा और सेकंड बैटिंग आएगा तब भी खेलेगा। तो ये प्लेयर आपके लिए कैसा प्लेयर रहेगा, ग्रैंड लीग का सबसे बेस्ट पिक रहेगा अब्दुल समाद। चौवालीस मैचेस सात सौ उनतीस रन, अट्ठाईस का एवरेज है। आईपीएल में तेईस मैचेस खेला गया, दो सौ बाईस रन और पंद्रह का एवरेज है, दो विकेट भी ले चुका है। और रिसेंट परफॉर्मेंस की बात करूँगा तो पचपन रन, सत्रह रन। अगर ये खेल गया दोस्तों तो ग्रैंड लीग आपकी ही है। और मैं बताया था आपको कि कैप्टन वाइस कैप्टन जो बताया था वन वे, ठीक है, तो अगर केन विलियमसन सेकंड बैटिंग करता है तो मैंने बताया था कि वो कैप्टन रहेगा एकदम बेस्ट आपके लिए, वन वन वे, ठीक है। तो वही वाइस कैप्टन आपका ये बेस्ट पिक रहेगा दोस्तों, ठीक है। ये ध्यान में रखना है ग्रैंड लीग में, ठीक है। ग्रैंड लीग की बात कर रहा हूँ मैं, स्मॉल लीग की नहीं दोस्तों। स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन मत करना, क्योंकि स्मॉल लीग में अगर अगर इस प्लेयर को आप कैप्टन वाइस कैप्टन करते हो, अगर इसको बैटिंग नहीं मिला तो आप समझ सकते हो कि आपकी टीम एकदम मतलब ती, अगर थ्री मेंबर खेलते हो तो तीन में तीन नंबर पर रहेंगे आप, और वो भी सौ दो सौ का डिफरेंस। तो अगर ऐसे प्लेयर्स पे आपको कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं रखना है, इस प्लेयर को आप टीम में रख सकते हो, ठीक है। Washington Sundar right hand left hand batsman है और राइट हैंड बॉलर है, ये आपको यहाँ पर पावर प्ले में ही दे, यहाँ पर बॉलिंग करके दे सकता है। अब देखिए एडम मार्करम भी बॉलिंग कर सकता है और वॉशिंगटन सुंदर भी बॉलिंग कर सकता है, ठीक है, जो पहले पावर प्ले में। लेकिन सबसे ज़्यादा एक्सपीरियंस कौन है यहाँ पर, वॉशिंगटन सुंदर, ठीक है। तो वहाँ पर आपके लिए बहुत ही अच्छी चॉइस रहेंगी। देखिए अब वॉशिंगटन सुंदर और एडम मार्करम में से दोनों में से कौन ज़्यादा बॉलिंग कर सकता है पावर प्ले में, यहाँ पर यशस्वी जायसवाल और देवदत्त पडिक्कल को, वो है ज़्यादा वॉशिंगटन सुंदर। लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये दोनों की विकेट ले सकते, क्योंकि यशस्वी जायसवाल और यहाँ पर देवदत्त पडिक्कल, इन दोनों को पेस बहुत ज़्यादा पसंद है दोस्तों, और ये पावर प्ले में पेस ज़्यादा डालते हैं, तो वहाँ पर आपको इनको मुझे नहीं लग रहा ज़्यादा से ज़्यादा विकेट्स ले सकते हैं ये पावर प्ले में। पावर प्ले के अगर बाहर आते हैं ये आठवां नौवां ओवर तो ये विकेट ले सकता है प्लेयर, ठीक है, ये ध्यान में रखना है। लेकिन अगर एडम मार्करम पहले बॉलिंग करेंगे ना तो वो प्लेयर हंड्रेड एंड वन परसेंट आपको विकेट दे सकता है। अब वो केन विलियमसन के कैप्टनसी के ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंड करेगा दोस्तों। Marco Jansen right hand batsman है, लेफ्ट आर्म यहाँ पर फास्ट बॉलर है, दो मैचेस आईपीएल में खेले, दो विकेट, अठारह का स्ट्राइक रेट है। टी ट्वेंटी में तेरह मैचेस में इकहत्तर रन, नौ विकेट भी है। ये लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर है और बैटिंग भी बहुत अच्छा करता है, राइट हैंड बैट्समैन है, ठीक है। लेकिन आपको क्या करना है, देखिए अगर मार्को जेंसन अब ज़्यादा से ज़्यादा ये, ये है कि भुवनेश्वर कुमार और उमर यहाँ पर उमरान मलिक, ये दोनों ही है जो फर्स्ट फेल और जो डेथ में है ना वो बॉलिंग करेंगे। भुवनेश्वर कुमार तो फिक्स है, वो डेथ के बॉलर है और ये प्लेयर आपके लिए सबसे बेस्ट है। लेकिन मार्को जेंसन मिडल ओवर में से ज़्यादा से ज़्यादा बॉलिंग करने को दिख सकते हैं, तो मिडल ओवर्स में थोड़ा सा कम चांसेस है विकेट गिरने के दोस्तों, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा इस आईपीएल में भी आपने देखा होगा जो फर्स्ट पेल और जो डेथ में बॉलिंग करता है उनको ही विकेट ज़्यादा से ज़्यादा मिले हैं। तो भुवनेश्वर कुमार और उमरान मलिक ये दोनों भी आपके लिए सबसे बेस्ट पिक रहेंगे दोस्तों। भुवनेश्वर कुमार तो एकदम एक्सपीरियंस प्लेयर है, तो आपके लिए अच्छी चॉइस है दोस्तों, ठीक है। श्रेयस गोपाल जो अगर ये आप श्रेयस गोपाल को कहाँ लेना है मैं आपको बताता हूँ। अगर ये पहले बॉलिंग करती है सनराइजर्स हैदराबाद की टीम तो आपको श्रेयस गोपाल के साथ जाना है, ठीक है। आपको वहाँ पर मार्को जेंसेंस को यहाँ पर ड्रॉप करके यहाँ पर क्या करना है आपको श्रेयस गोपाल। यहाँ पर आपको ग्रैंड लीग में कौन से पिक है आपके लिए, दोनों पिक है। मार्को जेंसन नहीं है आपके लिए ग्रैंड लीग का पिक। भुवनेश्वर कुमार, उमरान मलिक क्यों पिक है, क्योंकि वो डेथ में भी बॉलिंग करते हैं और फर्स्ट स्पेल भी डालते हैं, इसलिए, ठीक है। रोमारियो शेफर्ड अगर इनको बहुत ही मतलब आपको लग रहा है कि इनकी जो बॉलिंग है वो भी एकदम ख़राब चल जाएगी और अनएक्सपेक्टेड मैच मतलब जो रहेगा ना तो उसमें कैप्टन आपका ये रहेगा। मतलब एक टीम ऐसी बनाना जो कि आपको कोई भी सोचेगा नहीं, ऐसा टीम बनाना है तो आपको कैप्टन किसको करना है यहाँ पर केन विलियमसन को और वाइस कैप्टन यहाँ पर रोमारियो शेफर्ड को, ये ध्यान में रखना है आपको, ठीक है। इनके रिकॉर्ड भी बहुत अच्छे हैं, सैंतालीस मैचेस, तीन सौ चौवालीस रन, छब्बीस का एवरेज है। बैटिंग भी कर सकता है ये प्लेयर और बॉलिंग भी कर सकता है, पचपन विकेट भी ले चुका है। सत्रह मैचेस में अड़तालीस का लगभग एवरेज है टी ट्वेंटी में, एक सौ छियालीस रन और चौदह विकेट भी ले चुका है। अब ये रहेगी सनराइजर्स की। अब राजस्थान रॉयल्स की क्या बात कर रहा हूँ मैं, देवदत्त पडिक्कल और यशस्वी जायसवाल ये दोनों यहाँ पर ओपनिंग करने को हमें दिख सकते हैं, ठीक है। या तो फिर यहाँ पर जॉस बटलर भी ऊपर आ सकते हैं दोस्तों, ये ध्यान में रखना है, ठीक है। देवदत्त पडिक्कल के साथ या फिर यशस्वी जायसवाल के साथ यहाँ पर जॉस बटलर भी आ सकते हैं। अब कैसे कॉम्बिनेशन यहाँ पर करेगी राजस्थान रॉयल्स, लेकिन मुझे लग रहा है इन दोनों को ही रखना चाहिए, ठीक है। अब देवदत्त पडिक्कल की बात करूँगा, दो मैचेस में उनतालीस उन्नीस का एवरेज है। आईपीएल में उनतीस का यहाँ पर मैचेस खेले गए, आठ सौ चौरासी और इकतीस का एवरेज है। बयालीस रन, छः और छप्पन रन इनका रिसेट परफॉर्मेंस है। अब ये दो प्लेयर्स को मुझे क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। मुझे आज के मैचेस में ये दोनों प्लेयर्स में से दोनों प्लेयर्स फ्लॉप होंगे ऐसा मुझे लग रहा है दोस्तों, ठीक है। क्योंकि जो बॉलिंग है सनराइजर्स हैदराबाद की, यहाँ पर भुवनेश्वर कुमार भी इन दोनों को आउट कर सकते हैं और एडम मार्करम या फिर ज़्यादा से ज़्यादा रिस्की प्लेयर जो मैंने बताया था वॉशिंगटन सुंदर भी, ठीक है। तो मुझे लग रहा है ये दोनों भी फ्लॉप होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं आज के मैच में। लेकिन जब आगे जाएंगे ये दूसरे तीसरे मैच में, वहाँ पर ये आपके लिए अच्छे पिक है। लेकिन मैं आप यहाँ पर आपको मैं बताऊँगा कि आप इनको स्मॉल लीग में तो इन स्मॉल लीग में सिर्फ आपको एक ही प्लेयर रखना है और ज़्यादा से ज़्यादा देवदत्त पडिक्कल को रखना है, लेकिन ग्रैंड लीग में दोनों को भी मत रखना दोस्तों, ठीक है। संजू सैमसन की बात करूंगा, ये दोनों प्लेयर्स इस टीम के बहुत ही बेहतरीन पिक, ग्रैंड लीग के पिक है, स्मॉल लीग के पिक है, mini grand league, four member, टेन मेंबर्स जो भी होगा उसके लिए ये दोनों प्लेयर्स आपके लिए अच्छा प्लेयर हैं। और मैं आपको बता दूं ये प्लेयर्स कैप्टन है और ये प्लेयर्स वाइस कैप्टन है, ऐसी भी चॉइस है आपको अगर ये सेकंड बैटिंग करती है तो बहुत ज़्यादा चांसेस है इनके, ये दोनों ही मैच जिता के दे सकते हैं टीम के लिए, ठीक है। इनका मिडल ऑर्डर थोड़ा सा अच्छा है क्योंकि वहाँ पर रियान पराग भी बहुत अच्छा खेल सकते हैं दोस्तों। मिडल ऑर्डर में शिमरन हिटमायर भी आ गए हैं, ठीक है, ये ध्यान में रखना है। तो संजू सैमसन और जॉस बटलर ये दोनों आपके लिए सबसे बेस्ट पिक रहेंगे स्मॉल लीग्स में और ग्रैंड लीग में captain vice captain choices. Sanju Samson का रिकॉर्ड तेरह मैचेस में एक सौ चौहत्तर रन, चौदह का एवरेज है लगभग। आईपीएल में एक सौ इक्कीस मैच उनतीस का एवरेज है। वही बटलर आईपीएल में बहुत अच्छा खेलते हैं, आईपीएल में इनका पैंतीस का एवरेज है। रियान पराग की बात करूंगा तो रियान पराग बॉलिंग भी कर सकता है दोस्तों, तो वही प्लेयर आपको जो अब्दुल समद जैसा प्लेयर है वही ऐसा ही प्लेयर है दोस्तों, सिर्फ ग्रैंड लीग प्लेयर है आपके लिए। शिमरन हिटमायर जो दिनेश कार्तिक का काम कर सकते हैं, बयालीस मैचेस में छः सौ छियासठ इक्कीस का एवरेज है। तो ये प्लेयर्स जो है रियान पराग, शिमरन हिटमायर, वो आपके लिए ग्रैंड लीग प्लेयर है। रविचंद्रन अश्विन को आप ग्रैंड लीग में मत करना, स्मॉल लीग में आप कर सकते हो अगर ये पहले बॉलिंग करेगी टीम। ट्रेंट बोल्ट, युजवेंद्र चहल और प्रसिद्ध कृष्णा, ये तीन प्लेयर है जो आपको स्मॉल लीग में इनको ज़रूर रख लेना है। और कैप्टन वाइस कैप्टन सिर्फ आपको ट्रेंट बोल्ट और प्रसिद्ध कृष्णा ही है। युजवेंद्र चहल अगर पहले बॉलिंग करेंगे दोस्तों तब भी आपको कैप्टन वाइस कैप्टन है, अगर ये सेकंड बॉलिंग करेगा तो इनको बिल्कुल भी मत ट्राई कर लेना। नेथन कुल्टर नाइल जो यहाँ पर राइट हैंड बैट्समैन है और राइट हम यहाँ पर फास्ट बॉलर भी है, ये एकदम बेहतरीन पिक रहेगा। अगर यहाँ पर आपको लगता है कि जो इनकी टीम है उसमें से प्रसिद्ध कृष्णा और ट्रेंट बोल्ट अगर फेल होते तो इनका बड़ा रोल हो सकता है, लेकिन ये रिस्की प्लेयर है इसलिए इनको कैप्टन वाइस कैप्टन मत करना। अब स्मॉल लीग की टीम की बात करूंगा तो कैप्टन संजू सैमसन है, वाइस कैप्टन केन विलियमसन है। देखिए इसमें कोई चेंजेस होते हैं दोस्तों तो फाइनल टीम में कहाँ पर दूंगा, टेलीग्राम चैनल पे, तो आप टेलीग्राम चैनल पर जुड़े रहना। और प्लीज़ इस वीडियो से आपको थोड़ी भी हेल्प मिली है दोस्तों तो प्लीज़ मेरे वीडियोस को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेना। तब तक आप इस स्टार्ट से, इस वीडियो से आप खूब सारे पैसे कमाओ ऐसी दुआ करता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.